Welcome ji, let's start. तो आज हमारे Market के लिए अच्छा दिन रहा। कह सकते हैं कि पिछले लास्ट टू ट्रेडिंग सेशन से, मतलब कि फ्राइडे को और आज मंडे को, दो दिन से Market में एक अच्छा जंप उछाल देखने को मिला। अगर हम देखें तो आज ऐसा एक्सपेक्टेशन हो रहा था जैसे कि अदर Market, वर्ल्ड Market जो इंडिकेशन दे रही थी कि Market हमारा आज निगेटिव में ही रहना चाहिए, लेकिन Market जैसे आज मॉर्निंग में ओपन होती है अपने प्रीवियस क्लोजिंग 16,665 से गैप डाउन ओपन होती है और उसके बाद सडनली Market नीचे चला जाता है। तो ऐसा लग रहा था कि आज भी Market में ऐसे कंटिन्यूअस गिरावट बनी रहेगी, लेकिन उसके बाद ऑलमोस्ट 10 बजे के बाद से लगातार Market में एक पॉजिटिव मोमेंटम देखा गया और पूरे दिन आज Market एक पॉजिटिव डायरेक्शन में जाकर के फाइनली 135 पॉइंट प्लस के साथ आज Market क्लोज हुआ। और अगर इसको हम चार्ट पैटर्न में भी चेक करोगे तो आप देखोगे कि पिछले दिन भी हमारा Market में उछाल रहा और आज काफ़ी बड़ा उछाल आपको देखा, गैप डाउन ओपन हुआ फिर स्टिल भी Market में ऊपर हुआ। तो ऐसा पॉसिबिलिटी, लेकिन ऐसा श्योरिटी नहीं है जो अभी सिचुएशन हमारे Market में चल रहा है। आपने देखोगे जो अभी भी जो हमारे रसिया और यूक्रेन के बीच में जो फाइटिंग चल रही है स्टिल कंटिन्यू है, कोई इसका कंक्लूजन नहीं आ रहा है। कुछ बैन भी उस पर कुछ बैंकिंग ट्रांजेक्शन को लेकर जैसे कि लिमिटेड ट्रांजेक्शन कर दिया गया है रसिया के ऊपर, जैसे कि स्विफ्ट का कंडीशन लगा दिया गया आपको, अलग एंड अलग अलग कंडीशंस हैं। तो स्टिल कोई ऐसा नियरेस्ट टर्म में नहीं दिख रहा कि जो रसिया और यूक्रेन के बीच में जो फाइटिंग चल रही है, जो कन्फ्लिक्ट चल रहा है रिजॉल्व, जब तक कन्फ्लिक्ट रिजॉल्व नहीं हो जाता तब तक हम कुछ नहीं कर सकते कि Market में ऐसे कभी उतार कभी चढ़ाव कभी उतार चढ़ाव बनी रही। लेकिन ऐसे उतार चढ़ाव में कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जिनको आप चाहो तो एक Short टर्म्स में एक अच्छा प्रॉफिट उनमें लगता है कि आप निकाल सकते हो, प्रॉफिट बुक कर सकते हो। तो ऐसे में से अगर हम स्टॉक्स की बात करें तो एक स्टॉक्स है NAVINFLUOR। ये एक केमिकल इंडस्ट्री स्पेशलिटी केमिकल्स का प्रोडक्ट बनाता है और इसको देखोगे तो इस फिर एक साल का अगर चार्ट पैटर्न इसका देखोगे तो काफ़ी अप डाउन अप डाउन होता है इसमें, अप अप आ तो आप देख रहे हो कि अब यहाँ से लगता है कि अगर इस पॉसिबिलिटी है कि फिर अगर अपने हाई को भी मीट करता है, अगेन लगाता है, आराम से 10 से 15% का इसमें आप प्रॉफिट निकाल सकते हैं। और एक मिड कैप का एक काफ़ी बेहतरीन स्टॉक्स है। अगर इसकी आप नॉर्मल कुछ फंडामेंटल भी चेक करोगे तो कोई ऐसी इसको लॉन्ग टर्म्स के लिए आप कंसिडर कर सकते हो आराम से। इसको कोई कंपनी में कोई रेड फ्लैग नहीं है, एंट्री जोन के लिए अच्छे अच्छा time you can consider stock, overbought zone में नहीं है। और स्टॉक्स का आरओई रिटर्न्स भी काफ़ी बेहतरीन है।
और ये स्टॉक्स आपको देखोगे तो चार हज़ार तीन सौ का से आपको तीन हज़ार आठ सौ मिल रहा है। सो एक तरह से अगर इसका चार्ट पैटर्न भी आज का देखें तो पिछले जैसे हमारा Market पिछले दो दिन से पॉजिटिव मोमेंटम के साथ, ये भी देखो पॉजिटिव मोमेंटम आज एक करीब काफ़ी बड़ी पॉजिटिव मोमेंटम इसमें देखी गई। तो ऐसा पॉसिबिलिटी लगता है कि कमिंग थ्री टू फोर वीक में ये स्टॉक्स आसानी से अपने अगर ये हाई को भी मीट करता है तो एक अच्छा रिटर्न्स आपको दे सकता है। तो इस स्टॉक्स को भी अपने आप वॉच लिस्ट में या Short term के लिए कंसिडर कर सकते हैं, लेकिन ये लग सक चाहो तो आप लॉन्ग टर्म से भी कंसिडर कर सकते हो। नेक्स्ट स्टॉक्स है Hitachi Energy India, जिसको कि POWERINDIA भी बोलते हैं। और इसका अगर एक साल का भी रिटर्न चेक करोगे तो 131% का रिटर्न। ये एक स्मॉल कैप का स्टॉक्स है, लेकिन रिटर्न्स काफ़ी बेहतरीन इसने दिए हैं। और इस Stock, ये भी एक स्मॉल कैप का स्टॉक्स है, इसीलिए इतना अच्छा रिटर्न्स आपके पिछले एक साल पहले आपने इस कंपनी में इन्वेस्ट किया होता एक लाख रुपए की, तो आज उसकी वैल्यू हो गई होती दो लाख इकतीस हज़ार रुपये। स्मॉल कैप है, हाई रिस्क होता है इसमें, लेकिन हाई रिटर्न्स भी मिलते हैं आपको। लेकिन इसका जो बिजनेस है बेसिकली जो हैवी इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट्स वगैरह या पावर जनरेशन के लिए इक्विपमेंट होता है वो बनाती है Hitachi Energy. और इसका अगर चार्ट पैटर्न भी आप चेक करोगे तो देखो काफ़ी अच्छा पिछले काफ़ी दिनों से स्लोली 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 ऊपर जा रहा। पूरा हमारा Market देखोगे, जब हमारा Market ऊपर जा रहा था तो डाउन में इसमें जा रहा था। अब हमारा Market धीरे धीरे ये Market से ऑलमोस्ट एक अच्छा पॉसिबिलिटी है यहाँ पे कि इजीली आसानी से आप कमिंग थ्री टू फोर वीक्स में इसमें ये स्टॉक्स आसानी से आपको पैंतीस सौ के आसपास नज़र आएगा। तो एक अच्छा मौका है, इसमें आप पोजीशन बना सकते हैं। नेक्स्ट स्टॉक्स मैंने कंसिडर किया Amber Enterprise Limited. Amber Enterprise Limited भी पिछले एक साल का इसका चार्ट देखोगे तो काफ़ी अप डाउन हो डाउन होता रहा, और यहाँ से देखोगे तो काफ़ी बेहतरीन मौका यहाँ से अगर अपने हाई को भी जाता है तो अच्छा रिटर्न्स आपको दे सकता है। और ये भी एक काफ़ी बेहतरीन स्मॉल कैप का स्टॉक्स है, लेकिन इसका चार्ट इसका कंपनी के अगर फंडामेंटल भी चेक करो तो कोई ऐसी बात नहीं, कंपनी भी गुड है और एंट्री पॉइंट के लिए भी अच्छी बात है, good to time to consider, कोई स्टॉक्स ओवरबोर्ड जोन में नहीं है। अगर इसका चार्ट पैटर्न भी आप चेक करोगे तो आप देखोगे आज पिछले दो तीन दिन से इसमें लगातार आपको बढ़ोतरी बढ़ोतरी, तो ये बढ़ोतरी अगर ऐसे आज की देखिए काफ़ी हाई वॉल्यूम के साथ इसे ट्रेड हुआ और काफ़ी अच्छा इसमें आज पॉजिटिव मोमेंटम देखा गया। और ये लगता है कि ऐसे कंटिन्यू करता है तो आसानी से इसमें सैंतीस सौ, साढ़े सैंतीस सौ का प्राइस आपको शॉर्ट टर्म्स में दिख सकता है। नेक्स्ट स्टॉक्स है, काफ़ी बेहतरीन Share है टाइटेनिक, जो टाटा ग्रुप से बिलोंग करता है। आप टाइटेनिक वॉच बनते हैं, चाहे ज्वेलरीज की बात करें, लॉट्स ऑफ प्रोडक्ट बनाता है, का कह सकते हैं यूनिक बिजनेस इनका है। और चाहे मेटल्स की बात करो, ज्वेलरी की बात करो, वॉचेस की बात करो, काफ़ी और प्रीसियस ब्रांड्स की बात कर, काम करता है। और पिछले साल का एक साल का चार्ट पैटर्न भी देखो तो काफ़ी अप डाउन होने के बावजूद भी ये पचहत्तर परसेंट का आपको रिटर्न दिया है। स्टॉक्स का अगर फंडामेंटल भी चेक करते हो तो कोई कंपनी में रेड फ्लैग नहीं है। एंट्री पॉइंट के लिए गुड टाइम टू एंट्री, और चाहो तो आर ओ इसका बेहतरीन है और ये कंपनी को आप लॉन्ग टर्म्स के लिए जरूर रख सकते हैं। और इसका चार्ट पैटर्न आज के देश में देखोगे तो पिछले ये भी दो तीन दिन से लगातार इसमें पॉजिटिव मोमेंटम देखा गया और इसमें भी लग रहा है कि आसानी से ये सत्ताईस सौ के आसपास कमिंग वीक्स में, कमिंग फोर टू फाइव वीक्स में आपको दिख सकता है। और स्टॉक्स में भी आज के अच्छे वॉल्यूम के साथ अच्छा पॉजिटिव मोमेंट देखा गया, तो ये पॉसिबिलिटी इंडिकेशन दिखाता है कि इसका ये मोमेंटम कंटिन्यू बना रहेगा। नेक्स्ट स्टॉक्स की बात करते हैं, वो है हमारा Trent लिमिटेड। ये कंपनी भी काफ़ी कभी अप अप कभी डाउन, देखो यहाँ पे अप हुई, अचानक अप हुई, डाउन हो गई, फिर अप हुई, डाउन हो गई, फिर अप हुई, फिर डाउन हो गई, फिर अप फिर डाउन हो गई, फिर अप हुई, फिर तो अगर ये अपने एक ऐसे पैटर्न को भी मेंटेन करता है तो यहाँ से पॉसिबिलिटी बनता है कि आपको अच्छा रिटर्न इस कंपनी में मिल सकता है। ये भी एक मिड कैप का स्टॉक्स है, हाई रिस्क ही है, लेकिन इसका चार्ट पैटर्न जैसा इंडिकेशन दिखा रहा है पिछले तीन दिन से gap up gap up gap up opening होता जा रहा है और इसमें लगता है कि ऐसे ही अगर कंटिन्यू गैप अप ओपनिंग होती रही तो ये आसानी से आपको साढ़े ग्यारह सौ, बारह सौ के आसपास कमिंग थ्री टू फोर वीक्स में नजर आएगा और अपनी हाई को भी मीट करता है तो अच्छा रिटर्न्स आपको मिल सकता है। तो आप इस Trent लिमिटेड को भी चाहो तो अपने वॉच लिस्ट में रख सकते हो। इसका चार्ट पैटर्न देखिए, ऐसे up down up down up down ऐसे भी बनता है तो भी एक अच्छा रिटर्न्स आपको मिल सकता है। सो ये फाइव स्टॉक्स हैं जो मेरी एनालिसिस से लग रहा है कि कमिंग थ्री टू फाइव वीक्स में एक डबल डिजिट का ग्रोथ इनमें नज़र आ रहा है। आप भी इन स्टॉक्स को चाहो तो अपने वॉच लिस्ट में रख करके इस पर स्टडी कर सकते हो। चाहे हम बात करें NAVINFLUOR की बात कर लो, चाहे Trent की, फिर टाइटेनिक की और या Hitachi Energy की बात करो, ये सारे स्टॉक्स का चार्ट पैटर्न से लग रहा है कि इनमें positive momentum coming three to five weeks तक मिलेगा आपको और एक अच्छा प्रॉफिट बुक कर सकते हैं इन स्टॉक्स में। तो आप भी इन स्टॉक्स को स्टडी करिए, रिसर्च करिए और आपके रिसर्च स्टडी से फिट बैठता है तो ज़रूर आप पोजीशन बना सकते हैं। आपका पैसा है, डिसीजन रिसर्च के बाद ज़रूर लीजिएगा। From this note I would like to say thank you for watching this video.